आज हम देखते हैं शुमेंग होंगजू को मूवी देखने जाने के लिए बोलती है। होंगजू टाओ के बारे में सोच के नहीं जाना चाहता था, पर शुमेंग कहती है, क्या दोनों दोस्त मूवी देखने नहीं जा सकते? और शुमेंग को होंगजू की कमजोरी भी पता थी। शुमेंग कहती है, उस मूवी में जो गाने हैं उसकी म्यूजिक बहुत अच्छी है, उसे बहुत अच्छा लगेगा। इसके बाद होंगजू और ना नहीं कह पाता। वहाँ लूशी भी तैयार हो रहा था शियाजू के साथ लंच पर जाने के लिए। टाइम से बहुत पहले वो तैयार हो चुका था, इसीलिए उसे लगता है कि उसे शियाजू के हॉस्टल के सामने जाके इंतजार करना चाहिए। वहाँ होंगजू शुमेंग के साथ मूवी देख रहा था। ऐसे में उसे टाओ का कॉल आता है, पर वो फोन नहीं उठाता। लूशी जब शियाजू के हॉस्टल के सामने पहुंचता है तो वो शियाजू को शिन के साथ बात करते हुए देखता है और उसे लगता है कि शायद शियाजू फिर से शिन और उसकी सेटिंग करवाने की कोशिश कर रही है, पर ऐसा कुछ नहीं था। शियाजू सच में लूशी के लिए इंतज़ार कर रही थी और वह लूशी गलत सोच के लाइब्रेरी में बैठा हुआ था। रेस्टोरेंट में टेबल बुक करने के लिए लोगों की भीड़ लगी हुई थी और शियाजू ऐसे बेकार में बैठी हुई थी, तो रेस्टोरेंट वाले भला उसे ऐसे ही कैसे बैठे रहने दे सकते थे यहाँ पे। लूशी की गलतफहमी तब टूटती है जब वो खुद शेन को अपनी आंखों के सामने देखता है। उसे जब पता चलता है कि वो जब तक सोच रहा था वो बिल्कुल गलत था, तो वो तभी दौड़ लगाता है शियाजू के पास जाने के लिए। लूशी आके देखता है शियाजू अभी तक रेस्टोरेंट के बाहर उसके लिए बैठे इंतजार कर रही थी। लूशी को देखते ही शियाजू उसके साथ झगड़ा शुरू कर देती है। लूशी अब तक क्यों नहीं आया था वो शियाजू को बताती ही शियाजू कहती है, क्या वो उसकी आंखों में एक झूठी है? जब उसे पता है कि वो शेन को पसंद नहीं करता तो क्यों वो उसके साथ शेल सेटिंग करवाने की कोशिश करेगी। शियाजू को दोबारा अंदर खाना खाने नहीं जाना था। लूशी गलत था तो बार बार वो शियाजू से माफ़ी मांगने लगता है। भूख तो शियाजू को भी लगी थी तो वो राज़ी कैसे ना होती। शियाजू को रेस्टोरेंट का खाना बहुत पसंद आया था, इसीलिए लूशी कहता है वो उसे कल भी यहाँ पे ट्रीट देने लेके आएगा, पर शियाजू कहती है उसे कल किसी के साथ मूवी देखने जाना है। लूशी पूछता है किसके साथ? वो जिसे पसंद करती थी क्या उसके साथ? शियाजू का चुप रहना लूशी को समझा देता है कि वो जो सोच रहा था एकदम सही सोच रहा था। अगले सीन में हम देखते हैं होंगजू इनके साथ प्रैक्टिस कर रहा था। फिर थोड़ी देर बाद टाओ उसके लिए लंच लेके आती है। होंगजू उसे थोड़ी देर बैठने के लिए बोलता है। टाओ जब होंगजू से पूछती है कि उसने कल उसका फ़ोन क्यों नहीं उठाया था, तब होंगजू उससे झूठ कहता है। वो कहता है वो उसके एक दोस्त के साथ प्रैक्टिस कर रहा था। तभी होंगजू का फ़ोन बजने लगता है तो होंगजू टाओ को रिसीव करने के लिए बोलता है। फ़ोन उठाते वक्त टाओ के हाथों मूवी के दो टिकट्स लगती है, लेकिन तभी के लिए टाओ उसे कुछ नहीं बोलती। शियाजू जब मूवी के लिए निकल रही थी तब लूशी भी उसका पीछा लेता है। उसे ये देखना था कि आखिर शियाजू किसे पसंद करती थी। वहाँ चेंगलिंग बहुत टाइम से लीनू को कंप्यूटर क्लास में नहीं देखा था, तो वो उसके रूममेट से पूछता है कि उसे क्या हुआ। वो बताती है शायद लीनू डांस रूम में प्रैक्टिस कर रही होगी। चेंगलिंग आके लीनू को प्रैक्टिस करते हुए देखता है। लीनू अपना दर्द कम करने के लिए पागलों की तरह प्रैक्टिस कर रही थी और फिर अचानक से उसके पैर में मोच आ जाते हैं। चेंगलिंग जल्दी से आके उसे पकड़ता है। वो उसे डॉक्टर के पास ले जाना चाहता था, पर लीनू कहती है उसे अकेला छोड़ देने के लिए, चिंगलिंग को पता चलता है लीनू की ब्रेकअप हो चुकी थी। वहाँ मूवी का टाइम हो चुका था पर चिंगलिंग अभी तक नहीं पहुँचा था। मूवी देखकर सब चले भी जाते हैं पर चिंगलिंग नहीं आता और लूशी भी शियाजू के लिए वहीं पर बैठा था, पर उसे ज़्यादा देर तक रहा नहीं जाता। वो शियाजू को वहाँ से ले जाना चाहता था, लेकिन शियाजू अभी तक वहीं पे बैठ के इंतज़ार करना चाहती थी। लूशी उससे कहता है वो जिसके लिए इंतज़ार कर रही है ना, अगर उसे उसकी ज़रा से भी फ़िक्र होती तो वो ज़रूर आता, अगर उसे कोई इमरजेंसी भी आ गई होती तो वो उसे फ़ोन करके बता ज़रूर देता। शियाजू वैसे ही अपसेट थी, ऊपर से लूशी की बातें उसे बहुत इरिटेट कर रही थी। यूनिवर्सिटी पहुंच के वो जब चेंगलिंग को देखती है तो वो सीधे उसके पास जाके कहती है अगर उसे उसके साथ मूवी देखने नहीं जाना था तो वो पहले ही उसे बता सकता था, फिर उसे उसके लिए बेवकूफ़ी की तरह हॉल के सामने बैठे इंतजार नहीं करना पड़ता। वहाँ लूशी को आज पता चल जाता है कि शियाजू किसे पसंद करती थी। चेंगलिंग जब बताता है कि वो लीनू की वजह से नहीं जा पाया था तब शियाजू को बहुत गुस्सा आ जाता है, क्योंकि हर बार लीनू उनके बीच आ जाती थी। शियाजू को ये समझ में नहीं आ रहा था कि लीनू का बॉयफ्रेंड था, फिर भी चेंगलिंग को क्यों उसकी इतनी फिक्र थी। चेंगलिंग से जब उसे पता चलता है कि लीनू की ब्रेकअप हो चुकी थी तो शियाजू कहती है तो क्या क्या उसे लगता है कि उसे दोबारा चांस मिल गया। शियाजू गुस्से से मूवी की टिकट उसके मुंह पे फेंक के मारती है। वो जब वहां से जाने लगती है तब इस बंदे के साथ वो टकराती है और इसके हाथ में था गर्म पानी। चेंगलिंग जल्दी से आके शियाजू को गर्म पानी से बचाता है। शियाजू की सारी नाराजगी तब गिल्टी में बदल जाती है, क्योंकि उसकी वजह से चेंगलिंग को चोट लग गई थी। शियाजू की वजह से लूशी चेंगलिंग के साथ बुरा बिहेव कर रहा था और शियाजू अपना दर्द कम करने के लिए दौड़ रही थी। बाद में चेंगलिंग ही लूशी से पूछने आता है उसे क्या प्रॉब्लम हो रही थी उससे। वो उससे शियाजू के बारे में भी पूछता है, क्योंकि तब लूशी शियाजू के साथ ही आया था तो उसे जरूर पता होगा शियाजू क्यों इतना गुस्सा थी। लूशी चेंगलिंग को सच नहीं बताता, बल्कि वो कहता है उसे पता है ना मूवी की टिकट्स कितनी महंगी होती है आजकल। शियाजू ने पैसे जमा किए थे उन्हें मूवी दिखाने के लिए और वो आया ही नहीं तो उसके टिकट के पैसे वेस्ट हुए ना। ऐसी हालत में किसे ना गुस्सा आता। पर चेंगलिंग को ये रीजन सही नहीं लग रही थी। लूशी तब दूसरा रीजन दिखाता है। वो कहता है लीनू का बॉयफ्रेंड है ये जानते हुए भी वो क्यों पागलों की तरह उसके लिए इंतजार कर रहा है अभी तक। एक दोस्त होने के नाते शियाजू को अपने दोस्त के लिए चिंता तो होगी ही ना। अगले सीन में हम देखते हैं शियाजू दौड़ रही होती है और फिर थोड़ी देर बाद लीनू भी उसे ज्वाइन करती है। उनके यूनिवर्सिटी में कुछ ही दिनों में स्पोर्ट्स होने वाले थे, उसमें लीनू रन देने वाली थी। अब क्योंकि शियाजू रन में बहुत अच्छी थी इसीलिए लीनू उसे कंपटीशन में भाग लेने के लिए बोलती है। इस वजह से दोनों का हर रोज एक साथ प्रैक्टिस भी हो जाता। पहली बात तो शियाजू को इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था और दूसरी बात वो अब लीनू से थोड़ा दूर ही रहना चाहती थी। अगले सीन में हम देखते हैं शोमिंग होंगजू को बताती है कि उसके फेवरेट सिंगर की कॉन्सर्ट होने वाली है। होंगजू तो ये बात सुन के ही एक्साइटेड हो पड़ता है। ऐसे में वह टाओ आती है और शोमिंग जाती है टिकट खरीदने।
टाओ के दिल में मूवी के टिकट्स को लेके बहुत बेचैनी हो रही थी तो वो होंगजू के साथ उस बात को क्लियर करना चाहती थी। होंगजू टाओ को ये तो बताता है कि वो शुमेंग के साथ देखने गया था, पर वो पूरा सच नहीं बताता, बल्कि वो जितना बताता है वो पूरी की पूरी झूठ थी। वो कहता है शुमेंग ने उनकी पूरी टीम को इनवाइट किया था, पर वो हॉल में जाके देखता है वहाँ पे सिर्फ वो थी, इसलिए वो वहाँ पे एक पल भी नहीं रुकना चाहता था। पर शुमेंग उससे कहती है कि उसने टिकट खरीदे थे तो वो वेस्ट चले गए, इसलिए उसने उन टिकट्स को उसके पॉकेट में डाल दिए थे, पर वो तभी के तभी वहाँ से चला आया था। टाओ होंगजू के बातों पर विश्वास भी कर लेती है और वो होंगजू के साथ उसी मूवी को देखने जाना चाहती है। अगले सीन में हम देखते हैं शियाजू की क्लासमेट उसे स्पोर्ट्स के लिए फॉर्म भरने को बोलती है। शियाजू को ये नहीं करना था, पर वो उसे बहुत बार रिक्वेस्ट करती है फॉर्म भरने के लिए। अगले सीन में हम देखते हैं होंगजू बहुत टाइम से कॉन्सर्ट के टिकट लेने के लिए लाइन पे खड़ा हुआ था, तो टाओ उसके लिए खाना लेके आई थी, पर इतने टाइम से लाइन पर खड़े रहकर भी कुछ नहीं होता क्योंकि सारी टिकट्स ऑलरेडी बिक चुकी थी। इस वजह से होंगजू बहुत ज़्यादा अपसेट था। ऐसे में शुमेंग किसी से फ़ोन पे कह रही होती है कि उसके पास दो टिकट्स है, अगर उसे चाहिए तो वो कम दाम में बेच सकती है, पर होंगजू ऐसा कैसे होने दे सकता था क्योंकि उसे चाहिए थी टिकट और शुमेंग तो होंगजू से पैसे भी नहीं लेती। टाओ के सामने ही होंगजू शुमेंग को उसकी लेडी लक बोलता है। टाओ तभी वहाँ से जाने लगती है, फिर होंगजू भी उसके पीछे पीछे रोकने आ जाता है। होंगजू उससे कहता है अगर वो इस कॉन्सर्ट में नहीं जा पाया तो पूरी ज़िंदगी रिग्रेट फील करेगा, और अगर फिर भी वो नहीं चाहती कि वो कॉन्सर्ट पे जाए तो वो अभी शुमेंग को टिकट वापस करके आएगा। टाओ भी इतनी सेल्फिश नहीं थी, वो होंगजू को शुमेंग के साथ जाने देने के लिए राजी हो जाती है। वहाँ चेंगलेंग लीनू की वजह से स्पोर्ट्स ज्वाइन करना चाहता था। शियाजो लूशी के साथ हंसते हंसते बात करते हुए जा रही थी। फिर जाते जाते वो जब चेंगलेंग को लीनू के साथ प्रैक्टिस करते हुए देखती है तब उसकी सारी हंसी एक पल में गायब हो जाती है। अब तक तो शियाजो स्पोर्ट्स में ज्वाइन नहीं करना चाहती थी, पर चेंगलेंग को लीनू के साथ प्रैक्टिस करते हुए देख वो स्पोर्ट्स का फॉर्म भर देती है। अगले सीन में हम देखते हैं मैच जब स्टार्ट हो जाती है शियाजू तब थोड़ा सा एब्सेंट माइंड हो गई थी। फिर होश आने पे वो जल्दी से दौड़ लगाती है। शियाजू अपना सारा एफर्ट लगा देती है दौड़ने में ताकि वो लीनू को हरा सके, लेकिन जिसे प्रूफ करने के लिए वो इतनी मेहनत कर रही थी उसी के मुंह से वो लीनू को चीयर करते हुए सुनती है। एक ही पल में उसके दौड़ने की तरफ पूरा कंसंट्रेशन टूट जाती है। दौड़ते वक्त वो चेंगलिंग की तरफ देख रही थी, इसलिए वो गिर जाती है। शियाजो तब अंदर ही अंदर बहुत एम्बेरस्ड फील करने लगती है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो इस कंपटीशन में भाग क्यों लेने गई थी। वो दूर से देख रही थी लीनू रनर अप हुई थी और अभी तक चेंगलिंग उसे ही चीयर करते जा रहा था। किसी ने शियाजो की तरफ ध्यान ही नहीं दिया था सिवाय लूशी को छोड़ के। फिर सभी एक एक करके शियाजो के पास आ जाते हैं।
आसपास कोई डॉक्टर नहीं था, इसलिए लूशी ही शियाजू को डॉक्टर के पास लेके जा रहा था। टाओ भी उनके साथ जाना चाहती थी, पर होंगजू उसे रोक लेता है। हॉस्पिटल आके लूशी पागल की तरह डॉक्टर को ढूंढ रहा था। फिर वो शियाजू को यहाँ पे बिठा के अकेले डॉक्टर को ढूँढने जाता है, पर उसे कोई नहीं मिलता तो वो शियाजू के पास चला आता है। लूशी को पता था कि शियाजू के शरीर में नहीं बल्कि उसके दिल में दर्द हो रही थी। उससे जितना मन पड़ता है वो शियाजू को कंफर्ट करता है। वहाँ टाओ को शियाजू के लिए फिक्र हो रही थी। वो जितनी बार जाना चाहती है उसके पास, उतनी बार ही होंगजू उसे रोकता है। होंगजू टाओ के साथ हैंग आउट पे जाना चाहता था, पर दोस्त की ऐसी हालत पे टाओ कैसे हैंग आउट करने जा सकती थी। इसलिए होंगजू अंदर प्रैक्टिस करने चला जाता है और टाओ वहीं पे बैठ के सोचने लगती है। शुमेंग टाओ को बाहर अकेले बैठे रहते देख उससे बात करने चली आती है। होंगजू को लेके टाओ के अंदर जो कॉन्फिडेंट था शुमेंग वो तोड़ना चाहती थी। शुमेंग उसे बता देती है उस दिन होंगजू ने उसके साथ बैठ के पूरा मूवी देखा था। फिर क्या था, शुमेंग जैसा चाहती थी वैसा ही होता है। टाओ आके होंगजू से ब्रेकअप कर लेती है।